नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे धन के सुख की, पैसे के सुख की। अक्सर हम बात करते हैं कि मेरी लाइफ में पैसे का सुख नहीं है, मैं पैसा कमाता तो बहुत बहुत सारा हूँ, लेकिन वो अच्छी जगह पर नहीं लग पाता है, वो बीमारियों में लग जाता है या वो गलत जगह में लग जाता है। दोस्तों, हमारी कुंडली में जो बारह भाव होते हैं उसमें दूसरा भाव होता है पैसे का, सेविंग का, धन का, और फोर्थ भाव होता है धन के सुख का। यदि फोर्थ भाव, दूसरे भाव का कनेक्शन फोर्थ भाव से नौवें भाव से, नौवां भाव जो कि भाग्य का भाव है, दसवें भाव से और ग्यारहवें भाव से हो, तो ऐसा व्यक्ति खूब पैसा कमाता है, पैसे का एंजॉय भी लेता है और ऐसा व्यक्ति भाग्य से भी पैसा कमाता है। लेकिन ये दूसरे भाव का संबंध छठे भाव से, आठवें भाव से और बारहवें भाव से हो जाए तो ऐसा व्यक्ति पैसा कमाता तो जरूर है, लेकिन उसका पैसा अच्छी जगह में लगने के बजाय बीमारियों में या एक ऐसे काम में लग जाता है जहाँ पे वो नहीं चाहता है, या वो चाहता किसी और काम के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहा है और वो पैसा जो एक्सपेंस है वो एक टारगेटेड में, टारगेट पर्पज के रूप में, जो पर्पज के रूप में आपने पैसा सेविंग किया था उसमें ना लगकर कहीं और लग जाता है। तो मैं जैसा कि दोस्तों अपने हर वीडियो में बात करता हूँ छठे भाव की, आठवें भाव की और बारहवें भाव की। ये भाव क्या हैं? छठा भाव हमारी लाइफ में एक छोटा खड्डा है जिसमें हम अक्सर छोटे-छोटे लॉसेस जिसे हम कह सकते हैं, ये रोग, ऋण और शत्रु का भाव है, ये कोर्ट केसेस का भाव है। आठवां भाव एक मिडल खड्डा है जिसको हम आयु सीमा भी कहते हैं, जिसमें मृत्यु का भाव भी आता है। एक बड़ा बारहवां भाव एक ये बड़ा खड्डा है जो एक, जिसको हम जेल का भाव, पागल खाने का भाव, विदेश का भाव या घर से बहुत दूर जाने का भाव भी कहते हैं। ये दूसरे का और चौथे का, भाव का संबंध छठे, आठवें और बारहवें भाव से हो जाए और इसमें पाप ग्रह और क्रूर ग्रह हो जाएं तो हमें धन का सुख मिलने में परेशानी आती है। दूसरे भाव का संबंध चौथे, नौवें, दसवें और ग्यारहवें भाव से हो जाए तो ऐसा जातक खूब धन कमाता है। ऐसे जातक के बाद पैसा अपने आप आता है। तो यदि आप भी, आप अभी, आप भी किसी अपने लाइफ में, अपने जीवन में धन को लेकर या पैसे को लेकर संघर्ष कर रहे हैं या उसकी सेविंग को लेकर संघर्ष कर रहे हैं तो निश्चित रूप से आपको एक अच्छे ज्योतिष की सलाह लेनी चाहिए जो इसको आपको इस संघर्ष से निकालने में आपकी मदद कर सकता है। मैं हूं Lavbhushan Gupta, specialist in professional and career astrology. आप मुझसे भी संपर्क कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज के टॉपिक में हमने बात की पैसे के सुख के बारे में। तो अगले टॉपिक में बात करेंगे एक नए एक नए टॉपिक के साथ। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।